नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी, जो कि पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया और इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप इस सब्ज़ी को सरसों के तेल में ही बनाइए, इससे इसका जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। यहाँ पर तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें हमने ऐड कर दिया है कटे हुए आलू और इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं आलू को हमने यहाँ स्क्वायर शेप में कट किया है। आप इसी तरीके से आलू को और शिमला मिर्च को स्क्वायर शेप में कट कर लें। आलू हमारा फ्राई हो चुका है तो हम इसे निकाल लेते हैं। आप निकालते समय इस तरीके से थोड़ी देर टिका के रखें जिससे कि एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो कढ़ाई में ही रह जाए। तो यहाँ पर हमने सारे आलू निकाल लिए हैं और अब इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। शिमला मिर्च को आप बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करें, ज़्यादा फ्राई करने से इसका कलर चेंज हो जाएगा और सब्ज़ी देखने में अच्छी नहीं लगेगी। तो शिमला मिर्च भी हमारा फ्राई हो चुका है, इसे भी हम आलू के साथ निकाल लेते हैं। यहाँ सारे शिमला मिर्च को भी हमने निकाल लिया और अब जो तेल बच गया है इसमें हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच राई और राई को अच्छे से चटकने दें। राई को चटकना बहुत ज़रूरी, नहीं तो इसका कच्चा सा टेस्ट आएगा। तो राई के चटकने के बाद इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, दो बारीक कट की हुई हरी मिर्च और इन सबको अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कट किए हुए प्याज। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने प्याज को बहुत ही बारीक कट किया है और इसके ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसे भून लेंगे। और जब इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा तो उस स्टेज पे यहाँ पर हमने ऐड किए हैं एक चम्मच कुटी हुई अदरक और लहसुन। आप इसके जगह पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं और इसे भी प्याज के साथ हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए।
और यहाँ पर हमारा अदरक लहसुन भी प्याज के साथ भुन चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी। यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ के टमाटर का प्यूरी बना लिया था और इसे दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे। उसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें सूखे मसाले और मसाले के साथ ही टमाटर को हम भुनेंगे। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं और इसके बाद हमने ऐड किया स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे एक तो सब्ज़ी में कलर बहुत बढ़िया आता है और साथ में ये तीखी भी कम होती है। तो अब इन मसालों को ऐड करने के बाद इसे टमाटर के साथ हम अच्छे से भून लेंगे। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि टमाटर का पूरा पानी सूख न जाए। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बिल्कुल ड्राई हो चुका है, यानी कि टमाटर और मसाले हमारे दोनों अच्छे से भुन चुके हैं। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए आलू और शिमला मिर्च। और इसे ऐड करने के बाद मसालों के साथ एक से दो मिनट के लिए हम चला लेंगे, जिससे कि सारे आलू और शिमला मिर्च के ऊपर मसालों का कोट हो जाए। यहाँ पर मसालों के साथ आलू और शिमला मिर्च को चलाते हुए एक से दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। ज़रूरत के हिसाब से हम पानी ऐड करेंगे। जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना ही पानी ऐड करना, जिससे कि आलू और शिमला मिर्च दोनों अच्छे से पक जाएँ। हमने आधा गिलास के लगभग पानी ऐड किया है और इसे मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे। और पानी ऐड करने के बाद यहाँ पर हमने ऐड कर दी है आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद इसे एक बार चेक कर लेते हैं। सब्ज़ी हमारी पक चुकी है, लेकिन ग्रेवी अभी थोड़ी ज़्यादा है, तो आप चाहें तो इस तरीके की सब्ज़ी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे पूरी तरीके से सुखा दूँगी। थोड़ी सूखी हुई सब्ज़ी पराठे के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पर पाँच मिनट के लिए हम इसे और ढक कर के पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद फिर से चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छे से बन करके रेडी है और ग्रेवी भी सूख चुकी है।
आप एक बार इस shimla मिर्च और आलू की सब्ज़ी को बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर हमने सब्ज़ी को एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है और जब आप इस सब्ज़ी को गर्मा गर्म पराठे के साथ सर्व करेंगे तो आपकी तारीफ़ पक्की है। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।